स्कूल में जो अपना करियर बनाना चाहते हैं टीचिंग की एक्सपीरियंस के तौर पे, टीचिंग के रूप में, अध्यापक के रूप में, उनके लिए एक सुनहरा अवसर Army public school हर साल लेके आता है। इसके बारे में हमने थोड़ा सा ओवरव्यू है कल दे दिया था, लेकिन आज इस वीडियो में आपको डिटेल में बताएँगे कि भी क्या इनका सिलेक्शन प्रोसीजर रहता है। आवेदन जो पहले आप आवेदन करते थे जिस साइट के ऊपर, वो साइट इन्होंने बदल दी है, अभी दूसरी साइट है आवेदन करने की, वो साइट भी आपको बताएँगे कब से कब आवेदन करना है, इसका सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है, सिलेबस क्या रहेगा और आपके जो है किस तरह से नौकरी है इसमें मिलेगी, एज क्राइटेरिया क्या है, कौन-कौन आवेदन कर सकता है, सी टेट वाला कर सकता है, नॉन सी टेट कर सकता है, कितनी वैकेंसी इसमें आती है, सारी इस वीडियो में आपको इसके लिए सारी आपको जो इन्फॉर्मेशन इस एक वीडियो में मिलेंगी। इससे पहले भी हमने पहले जब आता था पेपर ये, उसके बारे में सारी इन्फॉर्मेशन दे रखी है, अगर वो आप देखना चाहते हैं तो वो भी देख सकते हैं। और आप फॉर्म अगर भरेंगे तो आपको सबसे पहले क्या ज़रूरत पड़ेगी, कि इसके जो previous year है किस तरह का पेपर है पूछा जाता है। इसी के लिए हमने previous year का जो कंप्लीट जो previous year अभी तक जितने भी previous year हुए हैं हरियाणा इसमें जो Army public school में, उसके सभी के आपके, आपके लिए previous year लेके आए हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, लिंक है जो डिस्क्रिप्शन में previous year का PART A के नाम से है, पार्ट बी के नाम से है। जो जो PART A लेना चाहते हैं पीआरटी वाले के लिए PART A अवे जो है अकेला PART A चाहिएगा पीआरटी को, और जो टीजीटी के लिए है उनके PART A और पार्ट बी रहता है, ठीक है। तो नीचे लिंक दिया गया है सब्जेक्ट वाइज की भी TGT PGT का, आप उस पर क्लिक करके बाई कर सकते हैं। जो है previous year ये पेड हैं, आप बाई कर सकते हैं। अभी देख लेते हैं 136 टोटल Army public school है जो ऑल ओवर इंडिया है, सीबीएसई एफिलिएटेड है सारे के सारे, और सतासी सौ कैपेसिटी है इनकी जो भर्ती की, जो टीचर टोटल टीचर है। इनमें से कुछ टीचर हैं चले जाते हैं, छोड़ जाते हैं, जिनको किसी दूसरी जगह पर नौकरी मिल जाती है तो वहाँ पे चले जाते हैं। और जो है इसका सिलेक्शन प्रोसीजर है, रेगुलर भी होते हैं इसमें और फिक्स टर्म के लिए भी जो है इनको भर्ती किया जाता है। सिलेक्शन प्रोसीजर की बात करें तो तीन स्टेजेस में सिलेक्शन प्रोसीजर है होता है। पहला स्क्रीनिंग टेस्ट है जो अभी निकला हुआ है, जिसका एग्ज़ाम 19 और 20 फरवरी को होना है। इसको OST बोलते हैं, ऑनलाइन स्क्रीनिंग टेस्ट है। ऑनलाइन स्क्रीनिंग टेस्ट होगा ये, जो कि है आपके जो है कहीं पे एजेंसी है, ए डब्ल्यू एस ने जो है एजेंसी जो प्रोवाइड करा रखी है, वो इसका पेपर है लेगी, और ये साल में एक बार है होता है। और स्कोर कार्ड इसके लिए जैसे सी टेट है आपका, उसका स्कोर कार्ड है जनरेट किया जाता है। कोई भी एग्ज़ाम उसका स्टेट है, जिस तरह अभी हरियाणा में कैट का है या दूसरी जगह दूसरे एग्ज़ाम है, इनका जो है जो है स्टेट जो है एक कार्ड है सिलेक्शन के लिए कैंडिडेट को एक स्कोर कार्ड दिया जाएगा और जो तीन साल के लिए है वैलिड होगा। और इसका जो स्कोर मान लीजिए किसी ने पहले आपका आवेदन कर रखा उसके पास स्कोर कार्ड है, तो अपना स्कोर इम्प्रूव करने के लिए भी दोबारा से जो स्क्रीनिंग एग्ज़ाम है दे सकता है। और ये जो है टीजीटी की भर्ती, पीजीटी की भर्ती, इनके लिए जो है एलिजिबल रहेगा। अभी जो अगर किसी ने ये क्वालिफाई कर लिया, उसका ये मतलब नहीं कि उसकी जॉब है पक्की हो जाएगी। उसको स्टेज टू और स्टेज थ्री है जो उसके लिए एप्लीकेबल माना जाएगा। स्टेज टू क्या है? इंटरव्यू है। अभी मान लीजिए आपके पास में, आपके आसपास कोई Army public school है, उसमें वैकेंसी निकली है, ठीक है, वैकेंसी निकली हुई है तो उसमें क्या कर सकते हैं आप, वैकेंसी निकली हुई है तो उसकी साइट पे जो Army public school है उस स्कूल की साइट के ऊपर रिक्रूटमेंट का सेक्शन है जो और Army public school की तरफ से रहता है, वहाँ पे वैकेंसी है, जो है जॉब है वहाँ पे मिलेंगी कि भी इस स्कूल में इतनी जॉब है, इस एग्ज़ाम के बाद मिलेंगी नए सेशन के लिए, ठीक है। तो वहाँ पे जाके आप आवेदन कर सकते हैं। आवेदन के बाद आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा उस स्कूल में, पर्टिकुलर स्कूल में, स्कूल में न्यूज़पेपर के माध्यम से भी वैकेंसी निकलती हैं, नोटिस वगैरह भी निकलते हैं, तो उसके बाद है आपको जो भर्ती है किया जाएगा। अगर मान लीजिए आपके लैंग्वेज टीचर हैं तो आपका रिटन टेस्ट है, कॉम्प्रिहेंसिव जो टेस्ट है वो भी होगा, और जो है पंद्रह मार्क्स के लिए जो है एवोल्यूशन वगैरह इस तरह से है आपको जो है कंप्यूटर टेस्ट वगैरह भी आपको देना पड़ सकता है, ठीक है। ये है, ये आपको पैटर्न है, हमने समझा दिया इस तरह से है। और अभी जो ऑनलाइन स्क्रीनिंग टेस्ट है उसके बारे में देख लेते हैं कौन से कौन से सब्जेक्ट के लिए है इसमें आता है। उन्नीस बीस फरवरी को पेपर है, पीजीटी, TGT, PRT सभी के लिए आपका ये रहने वाला है। और जो मिनिमम एक क्वालिफिकेशन चाहिए, जो पीजीटी है, पीजीटी को पचास परसेंट एग्रीगेट बीएड में और जो है पोस्ट ग्रेजुएशन में दोनों में पचास परसेंट चाहिए आपके। और जो टीजीटी है उसमें भी सेम बीएड चाहिए। और जो पीआरटी ग्रेजुएशन है उसमें जो आपका डीएड है, two year diploma in elementary education और बीएड, इनमें से कोई सा भी। पहले क्या होता था, पहले सिर्फ बीएड वैलिड मानी जाती थी इनमें, लेकिन अभी क्या है, अभी आप डिप्लोमा वाले हैं वो भी आवेदन है इसमें कर सकते हैं। दोनों में फिफ्टी परसेंट है आपके पास है, अनिवार्य है। Detail list of minimum qualification for जो है डिटेल लिस्ट दे रखी है। एज है, अगर फ्रेश कैंडिडेट हैं, किसी के पास एक्सपीरियंस नहीं है, पाँच साल से कम का एक्सपीरियंस है, तो उसको चालीस साल जो दिल्ली में स्कूल है वहाँ पे। और अगर एक्सपीरियंसड कैंडिडेट है, पाँच साल से ऊपर का एक्सपीरियंस है, तो उसको सत्तावन साल तक का जो आवेदन है इसमें कर सकता है। सी टेट और जो टेट है इसके लिए मैंडेटरी नहीं है, बिना सी टेट और टेट के लिए ये आवेदन है आप कर सकते हैं, ठीक है। ऑनलाइन स्क्रीनिंग टेस्ट की बात करें, लेकिन अगर आप जब भर्ती होंगे, भर्ती आप कहीं पे भी किसी भी स्कूल में TGT PRT के लिए आप अप्लाई करेंगे तो आपको मैंडेटरी होगा सेंट्रल का या स्टेट का कोई भी आपके पास एक टेट हो, एस टेट हो, सी टेट हो, आर टेट हो, आर ई रीट हो, यूपी टेट हो, कोई भी आपके पास एक क्वालिफाइड के तौर में एक टेट होना ज़रूरी है अगर आप इनकी भर्ती करना, भर्ती में जा रहे हैं तो।
ठीक है ना। Those not qualified C TET TET but found fit for other aspect consider appointment on the vacancy which may ad hoc in the nature till attain of the qualification. उनको एडॉक के तौर पे रखा जाएगा, उनको रेगुलर नहीं किया जाएगा, तो एडॉक के तौर पे इनमें रखना रखा जाएगा, ठीक है। अगर आपके पास सी टेट वगैरह नहीं है तो सी टेट एक टाइम पीरियड के बाद आपको क्वालिफाई है करना पड़ेगा। ऑनलाइन पेपर होना है उन्नीस और बीस तारीख को। सौ नंबर का पेपर है, होना है कितने नंबर का? सौ नंबर का, ठीक है। और अगर पीजीटी टीजीटी कैंडिडेट हैं उनको पार्ट बी में फेल हो गया लेकिन पार्ट ए में जो है पास हो गए तो जो है पीआरटी के लिए जो उनको पीआरटी के लिए आवेदन है कर सकते हैं। पीआरटी का स्कोर कार्ड है उनको मिलेगा। इस तरह से आप इसको क्वालिफाई कर सकते हैं। Score will be normalised to सौ, सौ नंबर का जो है इस तरह से रखा जाएगा। और एक चौथाई है जो इसकी क्या है नेगेटिव मार्किंग है, पार्ट ए बी और दोनों है, ये दोनों में पचास परसेंट अलग अलग लेने आवश्यक है। जब आप TGT PGT की बात कर रहे हैं तो जो पीआरटी है उसके लिए सिर्फ एक है। एग्ज़ाम फ़ीस है तीन सौ पिचासी रुपये है, नॉन रिफंडेबल है ये फ़ीस। और इसके लिए आवेदन है आप स्टार्ट हो चुके हैं सात जनवरी दो हज़ार बाईस से अट्ठाईस जनवरी दो हज़ार बाईस तक। इस साइट पे, इस साइट पे हम लेके भी चलेंगे, डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे देंगे इस साइट का, तो वहाँ पे जाके आवेदन है कर सकते हैं। इसमें क्या है, सबसे पहले रजिस्ट्रेशन का स्टेप आएगा, मोबाइल नंबर ईमेल आईडी दी जाएगी, उस पर ओटीपी आएगा, वेरिफिकेशन किया जाएगा और फिर आपको पोस्ट है एडिट करनी होगी। और फिर उसके बाद रिक्वायर्ड ऑन जो इन्फॉर्मेशन है ऑनलाइन फॉर्म में वो भरी जाएंगी, जैसे फोटोग्राफ है, सिग्नेचर है, डेट ऑफ बर्थ है, सर्टिफिकेट, एकेडमिक क्वालिफिकेशन है और फिर एग्ज़ाम फ़ीस है, ऑनलाइन फ़ीस आपको पे करनी पड़ेगी। फिर आपका कन्फर्मेशन का मैसेज आ जाएगा। अगर आपको कोई दिक्कत आ रही है तो हेल्पलाइन नंबर दिए गए हैं, देख सकते हैं, चार पांच हेल्पलाइन नंबर हैं, ये देख सकते हैं। और जो मॉक टेस्ट अवेलेबल होंगे इनके लिए एक फरवरी दो हज़ार बीस से पाँच पाँच क्वेश्चन होते हैं सिर्फ मॉक टेस्ट में। ये मत सोचना कि ये फ्री देंगे, ये भी आपको पेड है, जो previous year पेड रहते हैं इनके सारे के सारे, ए, तो इनके हाफ रेट में हम आपको पे जो है previous year प्रोवाइड करवा रहे हैं। सारे के सारे जो previous year हैं वो आप ले सकते हैं। पहले आप previous year लेके देख लीजिए किस तरह का पेपर आता है, उसके बाद आप सिर्फ यहाँ से सिर्फ आप कब ले सकते हैं, जब आपने इनकी फ़ीस है जो पे कर दी, तीन सौ पचासी फ़ीस है, ये पे कर देंगे आप, उसके बाद आप क्या कर पाएंगे, इनके अवेल कर पाएंगे मॉक टेस्ट, ये जो previous year वगैरह हैं तो हम आपको पहले ही प्रोवाइड करा रहे हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से जाके आप बाई कर सकते हैं इनसे ऑफ रेट में, वही मॉक टेस्ट वही previous year है। सेंटर आपके ये देख सकते हैं, सेंटर की लिस्ट भी दे रखी है, एडमिट कार्ड ऑनलाइन आएंगे आपके, ये सारी दे रखी है। अभी साइट पर लेके चलते हैं, जो साइट है जहाँ पे जो आवेदन करना है आपको, वो साइट है हमने ओपन कर रखी है।
ये साइट है, साइट का जो है ओवरव्यू आपको दे देते हैं। साइट में क्या क्या आपको मिलेगा, आपकी सारी की सारी क्यूरी साइट पे मिलेंगी। आप यहाँ पे जाके देख सकते हैं, इंपॉर्टेंट डेट हैं, लॉगिन वगैरह की है, यहाँ पे देख सकते हैं, सारी इन्फॉर्मेशन उन्होंने दे रखी है। मूव टू नेक्स्ट स्टेप पे करना है। यहाँ पे आप, आप देखेंगे तो जो इन्फॉर्मेशन, हल्की फुल्की इन्फॉर्मेशन, जैसे फ़ोटो का साइज़ है, सिग्नेचर का साइज़ है, तो रजिस्टर नाउ करना है आपको। यहाँ पे आपको जो फील्ड इन्फॉर्मेशन है जो हमने बताई थी, मोबाइल नंबर है, ईमेल एड्रेस है, वो आपको भरना है, ठीक है। यहाँ पे जाके ये आपको यहाँ पे आवेदन करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये हेल्पलाइन नंबर इन्होंने किसी भी हेल्पलाइन के लिए नंबर दे रखे हैं। और आपकी कोई क्यूरी भी है तो आपके नंबर सात सौ एक है, WhatsApp हेल्पलाइन नंबर सात सौ एक उनसठ चौंसठ ये छः है सात सौ बयासी, इस पर सिर्फ WhatsApp करें, ठीक है। यहाँ पे WhatsApp करने के बाद है आपको है ए, हम हेल्प ज़रूर करेंगे आपकी। ये आपके लिए इन्फॉर्मेशन थी Army public school के लिए। उम्मीद करते हैं ये अच्छा लगा होगा। और इसके लिए Previous year हमने अपनी साइट पे, यूट्यूब चैनल पे भी डाल रखे हैं जो पहले हो चुके हैं, तो उनको भी आप देख सकते हैं। कमेंट बॉक्स आपके लिए वहाँ पे डाल दीजिए आप अपनी क्यूरी, उसका भी जवाब दिया जाएगा। Thanks for watching.